नमस्कार नभारत टाइमस आउनलाइन में आपका स्वागत है आपको हम बड़ी खबर की तरफ ले चलते हैं पंजाब की कमान अब किसके हाथ कैप्टन अमरिंदर सिंग ने इस्तिफा दे दिया है और जो रेस में सबसे आगे चल ले हैं उनका नाम है सुनील जाखर जी हाँ में जाट फेमिली जो राजनितिक लिहास से जिनका कोई जादा वजूद नहीं है एक सिख के बदले जाट नेता पर कॉंग्रेस ने दाओं खिलने की कोशिश की है रननिति क्या होगी ये भी समझ लीजिए कॉंग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष सिख होगा नव्जोज सिंग सिद्धू और सरकार की कमान किसके हाथ में होगी एक जाट नेता के हाथ में और सुनील जाखर पार्टी से बहुत ही क्लोजली एसोसियेटेड रहे हैं पहली बार 2002 में अब ओहर से वो विधायक बने इसके बाद लास्ट टाइम 2017 में जब एक साल पहले 2016 में बलराम जाखर का निधन हुआ तो 2017 में लोकसभा के उप्चुनाओं में उन्होंने भारी मतों से जीत हासिल की थी गुर्दासपूर से और मैं आपको बता दूँ कि बलराम जाखर खुद उनका जो प्रभाव था वो सिर्फ पंजाब में नहीं था तो इसलिए नया सियम अगर जाट होगा तो इसके पीछे पंजाब, हर्याना और राजस्थान की पॉलिटिक्स भी आपको समझनी परेगी क्योंकि बलराम जाखर खुद दो बार सीकर से सांसद रह चुके यहीं नहीं 1998 में बलराम जाखर ने बीका नेर सीट से जीत हासिल की थी लोकसवा की चुनाव में जो उनका आखरी चुनाव था बतौर कॉंग्रेस के वेटरन लीडर तो आप समझे और यहीं नहीं सुनील जाखर खुद सीकर में प्रचार कर चुके हैं वहाँ पे वो अपना प्रहुत जमा चुके राजनैतिक प्रहुत उनकी जो कर्म हुमी कहिए वो वहाँ भी रही है तो एक तरीके से यह जो बागरी भाशा बोलने वाला जो बेल्ट है प सुनील जाखर को अगर हम सीम बनाते हैं तो इसका फायदा न सिर्फ पंजाब में होगा बलकि हर्याना और राजस्थान में भी होगा राजस्थान में कॉंग्रेस के भीतर क्या चल रहा है यह आपको मालूम है अशोक गहलोत सचिन पैलट क्या कर रहे हैं वो भी आपको माल में तो इसलियास से सुनील जाखर एक सर्प्राइज एलिमेंट लेकिन हो सकता है कि एक सटीक फैसला राहूल गांधी ने लिया हो बट यह डिपेंडिस पर करता है कि अमरिंदर सिंग के साथ कितने विधायक हैं जो बागी होने को तयार हैं और सुनील जाखर क्या उस संकट को मैनेज कर पाएंगे तो आपको बताओं उनके पास जो अनुभब है 2002 में वह अब वहर से पहली बार चुने गए थे इसके बाद लेकिन 2012 से 17 के बीच वो कॉंग्रेस के नेता के तोर पर विधान सभा में पर्तिपक्ष के नेता भी रहे पंजाब विधान सभा में तो उस समान करज करता आप समझ के होंगे क्योंकि राहुल गांधी ना कार्जकारी अध्यक्ष है ना फूल टाइम अध्यक्ष है वो अपने को समान करज करता बताते हैं लेकिन फैसले खुद लेते हैं इसी तरह बलराम जाकर इंद्रा गांधी की बहुत करीबी वो रहे और दो ब पिरस्प है आने वाले समय में पंजाब की पॉलिटिक्स किस तरफ मोर लेती है भाजपा की तरह जो खेल ये कॉंग्रेस ने खेलने की कोशिश की है जैसे खटर को एक खटरी पंजाबी कमुनिटी को जाट लैंड में सीम बना दिया कॉंग्रेस ने इसी तरह कॉंग्रेस ने पंजाब में एक गैर सिख को चीप मिनिस्टर बनाने की रेस में आगे लाकर एक मैसेज देने की कोशिश की है तो नमस्कार हम आपको पंजाब के ताजा तरीन हालात की जानकारी देते रहेंगे